के यहहलो फ्रेंड्स वेलकम बैग तो मून केक्स तो आज का प्रोड़क्ट आप देख सकते हैं मैंगो चीज केक्ट आज कल जैसे जानते हैं ना चीज-केक बहुत ट्रेंडिंग है और खाने में भी यमि यह निलगता है तो आज हम बनाते हैं अपने कीचन में चीजकेक हॉम मेरे यूट्यूब चैनल पर पहले से हैं अब चीज के बनाने के लिए एक मिक्सर चार में हम पहले हाफ कप चीनी लेंगे और वन कप मैंगो का पल्प लेंगे और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे इसके बाद हम अपना हमेड क्रीम चीज जो हम बनाया था न आप देख सकते हैं कितना स्मूध बना है और बहुत यमी है बहुत lively बन जाता है अब जाके इसके रेसिपी देखेगा मेरे चैनल पर बहुत येजी रेसिपी ये बहुत है आराम से बन जाता है आप ये डालिए इसके बाद डालिए इसमें half teaspoon vanilla essence optional है आप चाहें तो डाले आप चाहें तो ना डाले और उसके बाद इसको अच्छे से mix कर लीजिए cream cheese, mango pulp और sugar mix होके कुछ ऐसा सा consistency इसका हो जाएगा jelly सा और cheese cake का secret बताओ मैं आपको जब आप बनाने जाए ना तो आप जितना ही cream cheese लीजिएगा उतना ही आप whipping cream लीजिएगा whipping cream आप whip करेंगे तो वो फैल जाएगा बट cream cheese जो है ना वो फैलता नहीं है तो अब मैंने 500 g cream cheese लिया था और 500 g मैंने मतलब 250 ml मैंने whipping cream लीए है अब इसको हम विप कर लेंगे तौक जानते हैं यह तो विप होने के बाद ऐयरी हो जाता हुष उसके बाद हमिश ने जा पैसी प्लेंड करकर रखा रखा था mango और भण के यह कोने डालके हम इसको mix कर लेंगे आ हो यह मिख्स करते वक्त ना अगर आपको लगे कि इसमें कलर कम है मगरें आपको ज़्यादा येलो चाहिए हों लुए हम वहन प्लागा तो तो बहुता है तो करिया तो सकते है मैं तो क्रीम को विप करें तो वह सोफ्ट सा हो जाएगा जब आप क्रीम को विप करें तो वह सौफ्ट पीक होनी चाहिए उसके वह हार्ड पीक मतलब स्टिफ पीक कंसिस्टेंसी में नहीं विप होना चाहिए उसको आप सौफ्ट पीक कंसिस्टेंसी में विप कीजिएगा तो यह अ या तो आप डीजेस्टी बिस्कित किजीए घर पे गुड़े होगा वो यूज वह उसकर लिजे मुझे कॉकॉनट करन्च चाहिए था अपने बेस में इसलिए मैंने कॉकॉनट बिस्कित यूज किया है मैं ने कोकोनट बिस्किट को मिक्सी में पीस लिया और इसके बाद हम इसमें डालेंगे बटर तो बटर आप अराउंड डालेगा टू टेबल स्पून अगर आप इसको मेल्ट करकर डालते हैं फिर आप ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आपका बटर रूम टेंपरेचर पर है तो डालके इसको मिक्स कर सकते हैं इसके साथ मतलब यह ऐसा होना चाहिए ना पिसने के बाद मिक्स होने के बाद जैसे आप जब मठरियां बनाते हैं तो मोयन करने के बाद आटा कैसा होता है हाथ में बंदता है बिल्कुल यह ऐसे बंदने जैसा ही होना चाहिए ताकि यह जब प्रिजशे को सब्सक्राइब लो और लेती हैं sudah by और आप इसको लिए फेस कर लेजिए ऐसे इसमें ते दुना रहे हैं तो एटना दुने का जरूरता नहीं है उबस्का बैचारी क्छाइब लिए बना रहे हैं जादा बड़ा बना रहे हैं तो फिर आपको ऐसे बेस की जरुरत पड़ेगी तो मैं यह चेंज के मोल्ड में बना रही हूं तो मैंने फिर अपना बेस रड़ी किया और जो सिंगल सेर्फ के लिए वह एक ऐसा प्लास्टिक का जार है जो मैं सेल करती हूं तो इस मैं अपना मिकसर ह yoghshare रेडी किया था ना वह एक के अंदर फिल करेंगे वह मिकरं हम अरांड तהक मुझे से ऊपर हैं व messy शेट कर लेंगे इसको even के लेंगा आप चाहें थाफूर रज चु यह अधिय को बुक्या को जूप घ्रापर बनाना था यह जो क्रीम और बुढ मने सकी और मैंधो इसको बीजेश से बेंगे उसको बार्ट किया था सबस्सकंड है इसके बाद आप मंगो कराखे in881 में चarina भी झाल दाल乾क्ता आप मैंको धोगों देखते हैं हैं कि मैंस साथना इसके तो यह डालने के बाद आप इसको फ्रिज में डालके सेट कर दीजिए अराउंड 6-8 आवर्स या फिर ओवरनाइट यह अच्छे सेट हो जाएगा तो ही इसको खोलिएगा आप परनागर आप पहले इसको खोल दी और अगर सेट नहीं हुआ तो आपका सारा चीज के खराब हो तो फिर साइट में आप इसको पहले नाइफ से थोड़ा सा लूजन आप कर लिजिए अगा ताकि वो खोलते वक्त परिशान नहीं ना दे आपको खोलते वक्त तो लगता ही है मुझे भी लग रहा था पता नहीं कैसा सेट होगा या नहीं लेकिन यह बहुत अच्छा सा हुआता है और मैंने इसके स्लाइस निकाले मैंने इसको टेस्ट किया यह क्या गजब का टेस्ट था आप यही मार्केट में लेने चाहेंगा यह बहुत एक्स्पेंसिव होता है इसके एक-एक स्लाइस जो है ना वह 100-150 की मिलते हैं आपको मतलब 120-150 तो जेनरल रेट है इसक देखिए कितना सॉफ्ट है ना बहुत यमी बना था आप ट्राइ कीजेगा अगर आपको यह इजी से रेसिपी पसंद आई हो आप ट्राइ करके देखेंगे आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो का लाइक कर लीजेगा और मैंने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा मेरे पेज को फॉलो कर लीजेगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करके इंजॉय कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग जल्दी याउंगे आपके साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में कोई नई रेसिपी लेके